देखने में हमें ये बिल्कुल सेम लग रही है। ये दोनों जो साड़ी है मिंत्रा और मीशो से, क्या दोनों सेम है? Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ myntra vs meesho. ऑलरेडी मैं आप सभी के साथ शेयर कर चुकी हूँ myntra vs meesho, जिसमें मैंने आपके साथ शेयर किया था एक लहंगा ड्रेस एंड उस वीडियो को आपने बहुत ज्यादा पसंद किया है। सो ये उसी का सेकंड पार्ट होने वाला है, बट यहाँ पर मैं शेयर करूंगी साड़ी। मैंने अभी रिसेंटली कम्युनिटी पोस्ट डाला था एंड जिसमें मैंने पूछा था कि आप इन सभी में से कौन सी साड़ी का रिव्यू देखना चाहेंगे, कौन सी साड़ी का कंपेरिजन देखना चाहेंगे। सो, आप सभी ने पसंद किया है, सबसे ज्यादा वोट किया है इस साड़ी को। सो गाइस, आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी कि ये दोनों जो साड़ी है मिंत्रा और मीशो से, क्या दोनों सेम है, क्या इन दोनों के प्राइस में कुछ डिफरेंस है या क्वालिटी में डिफरेंस है। सो, किस चीज के लिए हमें डिफरेंस अमाउंट पे करना पड़ रहा है। So without wasting so much time, let's jump into the video. Okay guys, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मिंत्रा वाली साड़ी से। सो, यहाँ पर है मेरे पास मिंत्रा की साड़ी, जिसको मैंने अभी रिसेंटली ऑर्डर किया है एंड ये आपको मिलेगी इस तरीके से टैग होकर एंड ब्रांड है इसका सांगरिया। ये आपको मिंत्रा पे स्पेशली ब्रांड मिल जाएगा। सो, अगर हम इस साड़ी को ओपन करें, आपको इस तरीके से स्टिच मिलेगी यहाँ से। देन हम इसको ओपन करते हैं। सो, सबसे पहले तो आप इस साड़ी का प्रिंट देख सकते हैं कि कितनी ब्यूटीफुली प्रिंट आपको इसके अंदर मिल जाएगा। सबसे पहले पेपर रिमूव कर देते हैं हम। ऑल राइट, सो अब हम देख लेते हैं इस साड़ी का print. As you can see काफी ब्यूटीफुल शेड आपको मिल जाएगा, बिल्कुल एक पीची कोरली शेड आपको मिल रहा है यहाँ पर। एंड फैब्रिक आपको इसमें प्योर जॉर्जेट का मिल रहा है। पूरी साड़ी आपको इसी तरीके की प्रिंटेड मिलेगी, मतलब ऑल ओवर साड़ी में आपको ये प्रिंट मिलेगा। एंड जो इस साड़ी को सबसे ज्यादा प्रिटी बनाती है वो है इसका ये ब्यूटीफुल सा ग्रीन एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर, जिसमें आपको थ्रेड वर्क भी मिल जाएगा एंड जरी वर्क भी मिल जाएगा। एंड क्लोजली अगर आप देखोगे तो काफी नीटली आपको यहाँ पर बॉर्डर मिल रहा है, काफी अच्छे से आपको इसके अंदर एम्ब्रॉयडरी मिल जाएगी। फिनिशिंग काफी ज्यादा अच्छी आपको यहाँ देखने को मिलेगी। And you can see beautiful beautiful sari है एंड बहुत ही ज्यादा नीटली साड़ी में वर्क किया गया है। मतलब वर्क तो क्या, जो लेस डिटेलिंग है जो इस साड़ी की मेन हाईलाइट है उसी को काफी अच्छे से इसमें आपको प्रेजेंट किया गया है। एंड you can see कितनी प्यारी ये साड़ी लग रही है। एंड इसका ये जो आ, क्या बोलते हैं इसको, बॉर्डर है ना, और जैसे आप इसको मतलब पल्लू में भी डालोगे ना तो काफी ज्यादा प्रिटी ये साड़ी लगती है। बिकॉज मैंने ऑलरेडी पहनी हुई है ना तो मुझे बहुत ही ज्यादा सुंदर लगती है साड़ी। एंड ये साड़ी हर एक एज ग्रुप को अच्छी लगने वाली है। सो, बहुत ही प्रिटी साड़ी है, आप इसको डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। मैं तो साड़ी को पक्का रिकमेंड करूंगी, बट वो आपको देखना है कि आपको मिंत्रा से बाय करनी है या फिर मीशो से। वही कंपैरिजन आज की वीडियो में हम देख रहे हैं। सो, ये साड़ी आपको पूरी ऑल ओवर प्रिंटेड मिल जाएगी। पूरी साड़ी में आपको यहाँ पर इस तरीके से बॉर्डर मिल जाएगा ग्रीन कलर में एंड बहुत ही ब्यूटीफुल एंड नीटली आपको यहाँ पर एम्ब्रॉयडरी मिल जाएगी, आप देख ही सकते हो। ओके, फैब्रिक आपने देख लिया है, एम्ब्रॉयडरी आपने देख लिया। अब हमें जो इसमें ब्लाउज पीस मिल रहा है वो भी देख लेते हैं। ब्लाउज हमें मिलेगा इस तरीके का, सवा दो या I think ये डेढ़ मीटर समथिंग होगा या एक मीटर, हम्म एक मीटर का आपको ये ब्लाउज पीस मिलेगा। एंड इसका फैब्रिक भी आप देख सकते हो, फैब्रिक इसका काफी अच्छा फैब्रिक है। इजीली आप इसमें से अपना ब्लाउज स्टिच करवा सकते हो या फिर अगर आपके पास कोई रेडीमेड ब्लाउज है तो वो भी आप इसके साथ वेयर कर सकते हो। कि अगर प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस जो एमआरपी है वो है थर्टी सिक्स नाइनटी नाइन और ब्रांड है इसका सांगरिया, बट मैंने इसको मिंत्रा से बाई किया है वन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज में। एंड इस साड़ी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी एंड आप सभी चीजें देख सकते हो। ये इसका बैक साइड वाला फैब्रिक है और ये इसका फ्रंट साइड वाला फैब्रिक है। कलर बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल है, मेरी तरफ से हाईली हाईली रिकमेंडेड है। अब हम इसके कंपैरिजन में देख लेते हैं मीशो वाली साड़ी जो कि हमें यहाँ पर मिल रही है। देखने में हमें ये बिल्कुल सेम लग रही है। अगर मैं इन दोनों साड़ियों को हाथ में ले रही हूँ तो डिफरेंस ना मुझे क्लियरली पता चल रहा है। मिंत्रा वाली साड़ी में ना थोड़ा ज्यादा वेट है एंड मीशो वाली साड़ी काफी ज्यादा लाइट वेट है, because fabric का भी हमें यहाँ पर डिफरेंस मिल रहा है। सो, मीशो वाली साड़ी हम पहले देख लेते हैं। सो, मीशो की साड़ी आपको प्योर इसी तरीके से जॉर्जेट में मिल जाएगी, लेकिन जो मीशो वाली साड़ी का जॉर्जेट है वो मिंत्रा वाली साड़ी के जॉर्जेट वाले फैब्रिक से थोड़ा सा लो है। अगर आप क्लोजली देखें सो you can see colour में भी आपको स्लाइटली डिफरेंस मिलेगा। मीशो वाली साड़ी का कलर थोड़ा सा आपको लाइट फेड ऑफ मिल जाएगा एंड मिंत्रा वाली साड़ी का प्रिंट एंड कलर काफी ज्यादा वाइब्रेंट मिल रहा है as compare to Meesho. And दोनों के फैब्रिक में भी आप क्लियर डिफरेंस देख सकते हो। अब जो एक मेन डिफरेंस आपको मिलेगा, जो मेजर डिफरेंस आपको मिल रहा है, चलो फैब्रिक एक बार को ठीक है, बट यहाँ पर अगर आप देखोगे ना एम्ब्रॉयडरी जो मीशो वाली साड़ी में मिल रही है, सो you can see आपको डिजाइन पैटर्न एवरीथिंग सेम मिल रही है, बट जो वर्क की क्वालिटी है उसमें आपको डिफरेंस क्लियर देखने को मिल जाएगा मीशो वाली साड़ी में। लाइक you can see ये इसका बॉर्डर है एंड इस तरीके की क्वालिटी आपको मीशो वाली साड़ी में मिल रही है एंड देख सकते हो आप स्टिचिंग क्वालिटी भी। बट जिस प्राइस पॉइंट में हमें ये मिल रही है उस प्राइस पॉइंट में मैं कहूँगी कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी साड़ी है। बट अगर हम कंपैरिजन की बात करें सो कंपैरिजन में आप क्लियरली देख सकते हो कि मिंत्रा वाली साड़ी में कितना ज़्यादा डिफरेंस आपको मिल जाएगा। अब अगर मैं दोनों को साथ लगाकर दिखाऊँ ना आपको, सो नीचे वाला जो बॉर्डर है वो है मीशो का एंड ऊपर वाला जो बॉर्डर है वो है मिंत्रा का। So now you can clearly see किसके बॉर्डर में ज़्यादा नीटनेस आपको मिल जाएगी। एंड You can see. So ये आपको क्लियर डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है। ये मिंत्रा की साड़ी है एंड ये मीशो वाली साड़ी है। नो no doubt दोनों ही साड़ियाँ काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल आपको देखने को मिल जाएंगी, बट जो मेन डिफरेंस है वो है फैब्रिक का एंड साथ में आपको यहाँ पर बॉर्डर का। एक और डिफरेंस देखने को मिल रहा है जो कि इसके साथ मेरे को ब्लाउज रिसीव हुआ था, वो मेरी मदर ऑलरेडी स्टिच करवा चुकी है। सो, इस तरीके का फैब्रिक आपको मिलेगा मीशो वाले ब्लाउज में और आप देख सकते हो इसकी क्वालिटी इस तरीके की आपको मिलेगी। एंड जो मिंत्रा वाला ब्लाउज है, you can see fabric quality दोनों में ही बहुत ज्यादा डिफरेंस है। This one is Myntra and this one is Meesho. So दोनों में आप क्लियरली डिफरेंस देख सकते हो। ओके, अब डिफरेंस हमने देख लिया है, अब प्राइस का भी हम कंपैरिजन देख लेते हैं। मिंत्रा से जो साड़ी मैंने ऑर्डर की है वो है वन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज की। ऑल्सो जो मीशो से ये वाली साड़ी है वो है फाइव हंड्रेड समथिंग की। सो ऑलमोस्ट डबल प्राइसिंग का डिफरेंस है, लेकिन अगर आप डबल प्राइस पे कर रहे हो so there is difference. Yes, हमें क्लियर देखने को डिफरेंस मिल रहा है। इससे पहले जो मैंने वीडियो शेयर की थी आपके साथ myntra vs meesho वाली, उन दोनों ही ड्रेसेस में मुझे बिल्कुल डिफरेंस देखने को नहीं मिला था। दोनों ड्रेसेस बिल्कुल सेम थी, बट यहाँ पर हमें डिफरेंस मिल रहा है। साड़ी में भी, ब्लाउज में भी, साड़ी के बॉर्डर में भी, साड़ी के फैब्रिक में भी। सो गाइज, अगर आप प्राइस पे कर रहे हैं सो डेफिनेटली आपको मिंत्रा वाली साड़ी में आपको क्वालिटी मिलेगी। सो गाइज, अगर आप इन साड़ी को परचेज करना चाहते हैं सो मिंत्रा की साड़ी का लिंक एंड मीशो की साड़ी का कोड, दोनों चीजें आपको मिल जाएंगी कहाँ? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। यस, सो दोनों चीजें मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। इसके अलावा अगर आप किसी और चीज का कंपैरिजन देखना चाहते हैं myntra vs meesho या फिर फ्लिपकार्ट, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डेफिनेटली बता सकते हैं।
Okay guys.
Guys, that was it for video. I hope ये वीडियो आपके लिए डेफिनेटली हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अगर अच्छा लगे तो क्या करना है आपको, आपको करना है like, share and subscribe to my channel for such more videos. मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.